जैसा कि इस मॉडल के आप देख रही हैं, हमने यहाँ पर एक बेलन्स दर्शाया है, जिसकी उंचाई है H और इसकी जो त्रिज्या है, यदि उसको R मान लिया जाए, तो यह R त्रिज्या और H उंचाई के साथ एक बेलन्स हमने यहाँ पर दर्शाया है, और यनि इस बेलन्स को हम खोल देंगे, तो वह इस प्रकार का एक आयत हमें प्राक्त हो जाएगा, हम आईए देखें सबसे पहले कि इस आयत के लिए इसकी लंबाई और चुड़ाई क्या होगी, जैसा कि आप जानते हैं, यह आयत हमने इस बेलन्स से बनाया, तो इस बेलन्स की यह जो परिधी है, यह है, जब इसको खोलेंगे, तो यह इस आयत की लंबाई बन जाएगी, बेलन्स की परिधी टू पाई आर होती है, इसलिए इस आयत की लंबाई भी टू पाई आर होगी, इसी प्रकार से इस बेलन की उन्चाई है H तो इस आयत की भी जो उन्चाई होगी वो होगी H आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुना चुड़ाई इस आयत की लंबाई है 2πR और इसकी चुड़ाई है H तो 2πR गुना H यह आगया 2πR H जो की इस बेलन का वक्र प्रिष्ठे क्षेत्रफल है इसी प्रकार से यदि हमने इस बेलन का कुल प्रिष्ठे क्षेत्रफल ग्याद करना हो तो हम देखेंगे कि इस बेलन के इस तरफ यदि एक धका लगा दिया जाएगा तो वो गोल धकन होगा जैसा कि हमने यहाँ दर्शाया है इसे प्रकार से यदि इसके उपर भी एक धकन लगा दिया जाएगा तो वह भी गोल वृत होगा जैसा कि हमने यहाँ दर्शाया है अब यदि इस बेलन का कुल प्रिष्ठे क्षेत्रफल ग्याद करना हो तो वह होगा इस आयत का क्षेतरफल प्लस इस वृत का क्षेतरफल प्लस इस वृत का क्षेतरफल आयत का क्षेतरफल हमने अभी निकाला है 2πrh वृत का क्षेतरफल होता है πr² तो दो वृतों का क्षेतरफल हो जाएगा 2πr² इन दोनों बदों में से 2 πr हम कॉमन लेंकर यहां पर बचेगा h और यहां से बचेगा r तो हमारे पास कुल प्रिष्ठे क्षेतरफ़ आ गया 2 πr गुना h प्लस r यह है बेलर का कुल प्रिष्ठे क्षेतरफ़ तो हमारे बचेगा h और यहां प्लस चुल प्रिष्ठे क्षेतररफ़ दिर्फ़े आ प्लस प्लस थालप खषेतरर प्लस च्रहां से बच्र यहां से बचता ह।